ग्यारह अक्टूबर को लखनऊ में वाम दलों की रैली की तैयारी को लेकर वाम दलों ने Lalganj तहसील में धरने का किया आयोजन, नायब तहसीलदार को सौंपा ज्ञापन। ग्यारह अक्टूबर को लखनऊ में वाम दलों की रैली की तैयारी को लेकर वाम दलों ने Lalganj तहसील पर धरने का आयोजन किया। धरने को संबोधित करते हुए वक्ताओं ने कहा कि मोदी सरकार ने देश आर्थिक महामंदी की तरफ ढकेल दिया है, जिसके चलते बेतहाशा महंगाई, बेरोजगारी बढ़ी है और अब देश की जनता महंगाई, बेरोजगारी खत्म करने की जब बात करती है तो मोदी सरकार कभी कहती है कि देश खतरे में है, कभी कहती है धर्म खतरे में है और अब सनातन सरकार की वकालत कर देश की जनता को उलझुल बहसों में उलझाना चाहती है और अब लोकतंत्र, संविधान और संघीय ढांचे को बदलने की वकालत कर रही है। ऐसे भाजपाई और उनके नेताओं से देश को बचाने की जरूरत है, इसलिए महंगाई, बेरोजगारी सहित तमाम सवालों को हल कराने, नफरत की सियासत खत्म करके लोकतंत्र और संविधान बचाने के लिए 11 अक्टूबर 2023 को लखनऊ में वाम दलों की तरफ से होने वाली रैली में भारी संख्या में लखनऊ चलने का इस अवसर पर आह्वान किया गया। धरना प्रदर्शन के माध्यम से राष्ट्रपति को संबोधित तेरह सूत्रीय मांग पत्र नायब तहसीलदार Lalganj के सुपुर्द किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता कामरेड सीताराम और संचालन कामरेड बसंत ने किया। धरने को जिला मंत्री कामरेड जितेंद्र हरि पांडे, सीपीएम के जिला मंत्री कामरेड रामजन्म यादव, भाकपा माले के जिला प्रभारी comrade Vinod Singh, comrade Hamid Ali, comrade Dharmdev, comrade Ravi Rao, Rizwan Ahmad Bashir master, comrade Sudarshan Ram ने संबोधित किया। धरना में सैकड़ों लोग शामिल हुए। कामरेड राजदेव ने क्रांतिकारी गीत प्रस्तुत किया।
नफरत का माहौल पैदा करके समाज में एक नफरत फैला रहे हैं और उसका आप लोगों के सामने ताजा उदाहरण, तमाम उदाहरण है। चाहे वो मणिपुर की घटना हो, चाहे नूह की घटना हो, चाहे देश में तमाम जगह सारी घटनाएं हो रही हैं।